Good morning students, how are you? I hope you are all fine. Welcome to my YouTube channel The Educationist, and this is Arshad Inam, your chemistry teacher. Welcomes to in this uh, session. ठीक है, तो uh, कल मैंने आप लोगों को ये चैप्टर स्टार्ट कराया था, सॉल्यूशन चैप्टर। उसमें हम बेसिकली हमने देखा कि ये सॉल्यूशन क्या होता है और कितने तरह का होता है और हमारे आसपास किस तरह के सॉल्यूशन आपको देखने को मिल जाएंगे। तो आज हम जानने वाले हैं कि कौन से कौन कौन से डिफरेंट डिफरेंट कॉन्सेंट्रेशन मेथड हम यूज़ करते हैं किसी भी सॉल्यूशन की कॉन्सेंट्रेशन को एक्सप्रेस करने के लिए। कॉन्सेंट्रेशन होती क्या है दरअसल? दरअसल एक सॉल्यूट और सॉल्वेंट बेसिकली प्रेजेंट रहते हैं एक सॉल्यूशन के अंदर कि किसी दिए गए सॉल्यूशन के अंदर कितना अमाउंट आपका सॉल्यूट का है और कितना अमाउंट आपका सॉल्वेंट का है जिससे वो सॉल्यूशन बना है। तो ये अलग अलग तरीके से हम देखेंगे। अगर हम पहले देखें किसी भी सॉल्यूशन की कंपोजिशन जो है वो डाइल्यूट और कॉन्सेंट्रेटेड, ऐसे डाइल्यूट और कॉन्सेंट्रेटेड। आपने देखा होगा chemistry लैब में अब जब आप जाते हैं तो एसिड और बेसिस दो दो सॉल्यूशन बने रहते हैं, dilute H two S O four, concentrated H two S O four. Basically ये डाइल्यूट सॉल्यूशन एक वो होता है जिसमें सॉल्यूट की जो क्वांटिटी होती है in comparison to the solvent बहुत ही कम होती है, यानी कि पतला सा सॉल्यूशन आप कह सकते हैं। और जबकि कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन में जो कंटेंट है आपका, जो कंपाउंड है, उसकी amount in comparison to the solvent बहुत ज़्यादा होती है, ये गाढ़ा एक सॉल्यूशन होता है। लेकिन डाइल्यूट solutions और कॉन्सेंट्रेशन कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन में हमें एग्जैक्ट अमाउंट का पता नहीं चल पाता है, क्योंकि chemistry बहुत टेक्निकल हो गई है, उसके अंदर एक एक अमाउंट का पता होना बहुत ज़रूरी है, इसलिए हम कुछ टेक्निकली मेथड्स यूज़ करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर देखिए आप परसेंटेज मेथड, ठीक है। तो परसेंटेज मेथड को हमने कई पार्ट में डिवाइड किया है। सबसे पहले हम यहाँ पर देखेंगे मास परसेंटेज। तो मास परसेंटेज बेसिकली सॉल्यूट और सॉल्वेंट की मासेस के परसेंटेज को एक्सप्रेस करता है। एंड यहाँ पर फॉर्मूला दिया हुआ है, mass percentage of the component is equals to the fraction of mass of component in the solution divided by the total mass of the solution. यहाँ पे फॉर्मूला दिया हुआ है, आप देख सकते हैं, mass of the component in the solution upon total mass of the solution multiply by hundred. तो आप आपका मास परसेंटेज मास आ जाएगा। यानी कि जिस कंपोनेंट का आप मास परसेंटेज निकाल रहे हैं आपको उसको ऊपर रखना है और टोटल जो सॉल्यूशन है मास का उसको नीचे करना है और आपको हंड्रेड से उसको मल्टीप्लाई कर देना है, जिससे आपका आ जाएगा। ठीक है, अब एग्जांपल की बात करें तो अगर कोई कहे कि ten percent glucose in water by mass है, तो इसका मतलब ये होगा बेटा कि दस ग्राम ग्लूकोज घुली हुई है नाइन्टी ग्राम ऑफ वाटर में, तब जाकर रिजल्टिंग सॉल्यूशन बना हंड्रेड ग्राम का। ठीक है, नाइन्टी प्लस टेन हंड्रेड हो जाएगा, क्योंकि जब हम परसेंटेज की बात करते हैं तो हंड्रेड वर्ड ही आपके माइंड में अराइज होता है, तो दोनों मिला के हंड्रेड होने चाहिए। मार्केट में बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट अवेलेबल हैं जिनके अंदर परसेंटेज में कंपटीशन लिखी रहती है। जैसे फॉर एग्जांपल ब्लीचिंग पाउडर की बात करते हैं ना, सोडियम हाइपोक्लोराइट वाटर के अंदर मिक्स रहता है ब्लीचिंग सॉल्यूशन के अंदर। ठीक है, तो उसके ऊपर मेंशन भी रहता है कि three point sixty two मास परसेंटेज। तो इसका मतलब ये हो गया कि 3.62 ग्राम सोडियम हाइपोक्लोराइट यानी कि ब्लीचिंग घुली रहती है आउट ऑफ 100 वाटर में से, यानी कि 100 में से आप 3.62 घटा दीजिए तो आपका वाटर का परसेंटेज मास आ जाएगा। ठीक है, तो बेसिकली हम इसको W अपॉन W से परसेंट से एक्सप्रेस करते हैं। W अपॉन W का मतलब हो जाएगा कि ऊपर कंपोनेंट का मास है, नीचे सॉल्यूशन का भी मास है और हमने वहाँ पर परसेंटेज निकाली है। उसके बाद हम बात करते हैं दूसरा जो मेथड है वो आपका है वॉल्यूम परसेंटेज। अब मैं आपको परसेंटेज से तीन यहाँ पर चीज़ें बताने वाला हूँ, mass percentage, volume percentage and mass volume percentage. तीनों सेम है, बस थोड़ा थोड़ा सा इसमें डिफरेंस है। मास परसेंटेज में हम उस कंपोनेंट का और सॉल्यूशन का मास लेंगे और वॉल्यूम कंपोनेंट में हम वॉल्यूम का, सॉल्यूट का और सॉल्यूशन का वॉल्यूम लेंगे। जनरली ये मेथड वहाँ यूज़ किया जाता है जहाँ पर वॉल्यूम सॉल्यूशन के अंदर दोनों लिक्विड हो और उनका वॉल्यूम दिया हुआ हो। ठीक है, तो यहाँ पर भी यही फॉर्मूला हो जाएगा, volume percentage of the component is equals to volume of the component, जिस भी कंपोनेंट का हम मास वॉल्यूम परसेंटेज निकाल रहे हैं, divided by total volume of the solution multiply 100। तो बस हमने क्या किया, वहाँ से मास को रिप्लेस कर दिया वॉल्यूम से। तो इस तरह से हम इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। जैसे ये भी बिल्कुल इसी तरह से है, 10% एथेनॉल सॉल्यूशन का मतलब है कि 10 एम एल आपकी एथेनॉल घुली हुई है 90 ग्राम 90 M L of the water के अंदर, तब जाकर 10 M L plus 90 M L water मिलकर बना 100 एम एल का सॉल्यूशन। ठीक है, तो लिक्विड वाले सॉल्यूशन को हम एक्सप्रेस करते हैं। इसी तरह से 35% volume by volume ethylene glycol का मतलब ये होता है कि 35 एम एल एथिलीन ग्लाइकॉल घुली हुई है 65 एम एल ऑफ वाटर में। अब यहाँ पर देखिए क्या कहा है उसने, is used for cooling the engine. देखिए ethylene glycol as a antifreeze use होता है। अब ये एंटीफ्रीज यूज़ कैसे होता है, देखिए जैसे लंदन हो गया, स्विट्जरलैंड हो गया, जहाँ पर ज़्यादातर बर्फ़ रहती है और टेम्परेचर जीरो डिग्री से भी डाउन ही रहता है, तो वहाँ पर जो कार होती हैं या जो गाड़ियाँ होती हैं उनके अंदर वाटर डाला जाता है तो वो वाटर जम जाता है। तो वो वाटर गाड़ी के अंदर ना जमे इसलिए हम उस वाटर के अंदर एथिलीन ग्लाइकॉल मिक्स कर देते हैं, जो कि एज एंटीफ्रीज काम करता है और उसका जो फ्रीजिंग पॉइंट है वो minus seventeen point six degree Celsius तक कम कर देता है। तो हम इस, इस तरह से इसको यूज़ करते हैं। जो तीसरा मेथड है आपका, तीसरा मेथड होगा आपका मास बाई वॉल्यूम वॉल्यूम परसेंटेज। इसको हम W अपॉन वी से रिप्रेजेंट करेंगे, यानी कि जिस कंपोनेंट का हम वो निकाल रहे हैं तो उसका मास आएगा और पूरे सॉल्यूशन का वॉल्यूम आएगा। तो मेडिकल एंड फार्मेसी में इस तरह के मेथड यूज़ किए जाते हैं, जैसे एंटासिड होते हैं या आपके मल्टीविटामिन वाले सिरप होते हैं, कफ सिरप होते हैं, तो उनकी percentage mass by volume percentage method से ही दी हुई होती है। ठीक है, इसका सीधा सीधा हो जाएगा, इसका वॉल्यूम भी ले सकते हैं, मास भी ले सकते हैं, कुछ भी ले सकते हैं। तो कंपोनेंट का मास और सॉल्यूशन का वॉल्यूम, तो इस तरह से हम निकाल सकते हैं। तो ये तीन मेथड हो गए, तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है, तीनों में परसेंटेज निकाल सकते हैं। उसके बाद चौथा टॉपिक है आपका ppm, इसको हम कहते हैं शॉर्ट में पार्ट्स पर मिलियन। और पार्ट्स पर मिलियन यानी कि ppm में हम ऐसे सॉल्यूशन की कॉन्सेंट्रेशन को एक्सप्रेस करते हैं जिनके अंदर सॉल्यूट बहुत ट्रेसेस क्वांटिटी में हो। जैसे पोल्यूशन की अगर हम बात करें, कितना आपका नाइट्रिक एसिड आपका एनवायरनमेंट में है, कितना कार्बन डाइऑक्साइड है, एटसेट्रा। जब बेसिकली हम क्या करते हैं, इसमें सॉल्यूशन को बहुत बड़ा बना देते हैं, ठीक है। One million of volume of the solution में हम कंपोनेंट का मास या वॉल्यूम एक्सप्रेस करते हैं। यहाँ पे फॉर्मूला दिया हुआ है ppm is equals to number of parts of the component. Part यहाँ पर मास भी हो सकता है, वॉल्यूम भी हो सकता है, नंबर ऑफ मोल भी हो सकता है, और total number of the part of the all component of the solution. उस सॉल्यूशन के अंदर जितने भी आपके कंपोनेंट हैं उनके जो आपके पार्ट हैं, मल्टीप्लाई कर देंगे हम इसको टेन की पावर पावर सिक्स से। टेन की पावर सिक्स मिलियन हो जाएगा, जैसा कि आप लोग पहले से ही जानते हैं। तो इस तरह से हम उसको वो करते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पर दिया हुआ भी है उन्होंने एक, जो यहाँ पर देखिए क्या कितनी इंटरेस्टिंग जानकारी दी है। एक लीटर ऑफ सी वाटर जिसका मास 1030 ग्राम होता है, उसमें सिक्स इंटू टेन की पावर सिक्स ग्राम ऑक्सीजन घुली रहती है। सच ए स्मॉल कॉन्सेंट्रेशन को हम फाइव पॉइंट एट ग्राम पर टेन की पावर सिक्स या फाइव पॉइंट एट ppm भी कह सकते हैं। भाई 5.8 ppm of sea water oxygen का मतलब ये होगा कि सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस थ्री ग्राम या 5.8 ग्राम ऑक्सीजन घुली हुई है one million gram of water के अंदर। या जो पॉल्यूटेंट्स होते हैं एटमॉस्फेयर के अंदर, उसको भी हम माइक्रोग्राम पर एमएल या ppm में उसको एक्सप्रेस कर सकते हैं। तो ये हो गया आपका मेथड। उसके बाद फिर आगे बढ़ते हैं। उसके बाद हमारे पास बहुत इंटरेस्टिंग मेथड है, बहुत बढ़िया मेथड है, कंसंट्रेशन मेथड, वो आपका कहलाता है Mole fraction. तो Mole fraction जैसे नाम से ही पता लग रहा है कि कंपोनेंट्स के मोल्स का फ्रैक्शन, ठीक है। तो बेसिकली हम इसको एक्स से रिप्रेजेंट करते हैं। तो इसको हम जिस भी कंपोनेंट का हम Mole fraction कैलकुलेट करते हैं उसको हम यहाँ पर सब्सक्रिप्शन में लिखते हैं। ए है, बी है, एथिलीन ग्लाइकॉल है, एन ए ओ एच है, कुछ भी हम उसको सब्सक्रिप्शन में लिख देते हैं, ठीक है। तो इसका जो फॉर्मूला हो जाएगा वो सीधा सीधा यही है, mole fraction of the component, number of moles of the component, यानी कि जिस भी कंपोनेंट का Mole fraction निकाल रहे हैं, divided by total number of moles of all the component, यानी कि एक सॉल्यूशन के अंदर जितने भी कंपोनेंट होंगे उनके मोल्स, ठीक है। मान लीजिए अब मैं यहाँ पे एक सिचुएशन क्रिएट करता हूँ, आपका कोई एक बाइनरी मिक्सचर है, उसमें ए और बी आपके दो कंपोनेंट घुले हुए हैं और एन ए और एन बी उनके नंबर ऑफ मोल्स हैं, ठीक है। तो Mole fraction ऑफ ए क्या हो जाएगा, यहाँ पर दिया हुआ है X A is equals to N A upon N A plus N B, यानी कि एन ए क्या है, ए का हम Mole fraction निकाल रहे हैं तो number of moles of A हम ऊपर रखेंगे और दोनों कंपोनेंट के नंबर ऑफ मोल्स को हम सम नीचे कर देंगे, तो इस तरह से ये आ जाएगा। अब मान लीजिए किसी सॉल्यूशन के अंदर आई नंबर ऑफ कंपोनेंट है, तो हम क्या करेंगे, जिस कंपोनेंट का Mole fraction निकाल रहे हैं उसको हम ऊपर रखेंगे और बाकी नीचे जितने भी कंपोनेंट्स हैं उसके नंबर ऑफ मोल्स को हम नीचे ऐड कर देंगे, है ना। तो बेसिकली हम यहाँ पर दूसरे कंपोनेंट का Mole fraction भी निकाल सकते हैं। जैसे अगर मैं एक्स बी की बात करूं तो बी कंपोनेंट का हम Mole fraction निकाल रहे हैं तो बी के नंबर ऑफ मोल्स को आप ऊपर रख दीजिए और ए और बी दोनों के नंबर ऑफ मोल्स को आप नीचे इस तरह से रख सकते हैं। तो इस तरह से हम निकाल सकते हैं। दूसरा मेथड एक और होता है, बहुत इंटरेस्टिंग बात इसने यहाँ पे बताई है कि किसी भी दिए गए सॉल्यूशन के अंदर जितने भी कंपोनेंट्स होंगे उन कंपोनेंट्स के Mole fraction का सम हमेशा यूनिटी आता है, यानी कि एक आता है। मान लीजिए किसी कम सॉल्यूशन के अंदर दो कंपोनेंट है एक्स ए और बी, तो X A plus X B यानी कि Mole fraction ऑफ एक्स और Mole fraction of B, A और बी है ना, तो दोनों का सम क्या आएगा, एक आएगा। तो बेसिकली हम पहले वाले का फॉर्मूले से निकाल सकते हैं, दूसरे वाले का हम वन में से माइनस कर देंगे Mole fraction, तो आ जाएगा अपने आप, या फिर पूरा पूरा फॉर्मूला आप लगाकर उसको कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक है, तो ये हो गया। उसके बाद अब यहाँ पर देखिए एक न्यूमेरिकल दिया हुआ है, उसको देखते हैं कैसे है, ये कैसे किया उसने। तो क्वेश्चन है आपका यहाँ, example, calculate the mole fraction of ethylene glycol in the in a solution containing 20% of C2H6O2। ये फार्मूले का फार्मूला दिया हुआ है एथिलीन ग्लाइकॉल का, तो देखते हैं कैसे होगा। यहाँ पे सॉल्यूशन भी दिया हुआ बहुत अच्छे तरीके से। देखिए 20% उसने कहा है, जब परसेंट की बात आती है तो 100 लेते हैं हम हर एक चीज़ का, तो हम ग्राम में ले लेते हैं। तो 20% ऑफ C2H6O2 का मतलब ये है कि 20 ग्राम एथिलीन ग्लाइकॉल घुरी हुई है कितने ग्राम ऑफ वाटर में, 80 में। दैट्स वाई 80 प्लस 20 100 हो जाएगा। मान लीजिए 100 ग्राम का सॉल्यूशन है, 20 ग्राम उसमें एथिलीन ग्लाइकॉल उसने दिखा दिया, 80 ग्राम यहाँ पर वाटर दिखा दिया। तो अब पहले मोलर मास देखेंगे। मोलर मास आपने देखा नाइन्थ और इलेवेंथ क्लास के अंदर आपने देखा कि मॉलिक्यूलर मास या मोलर मास कैसे निकालते हैं, तो इसका निकाल लेंगे तो मोलर मास आ जाएगा बेसिकली 62 ग्राम पर मोल। जितने भी नंबर ऑफ एटम्स हैं किसी भी दिए गए सब्सटेंस के अंदर, उनके एटॉमिक मासेस को हम ऐड कर देंगे तो आपका मोलर मास आ जाएगा। तो moles of the ethylene glycol निकालेंगे। अब नंबर ऑफ मोल निकालने का फॉर्मूला मैं आपको दे देता हूँ, given mass upon molar mass आ जाएगा। तो गिवन मास कितना दिया हुआ है यहाँ पर, ट्वेंटी ग्राम है एथिलीन ग्लाइकॉल का। मोलर मास हमने अभी कैलकुलेट किया 62 ग्राम पर मोल आ गया। इसको सॉल्व करेंगे तो आपका आ जाएगा 0.322 मोल आ गया। अब एक एथिलीन ग्लाइकोल यानी कि जो एक कंपोनेंट है उसका mole fraction, mole number of mole हमने निकाल दिया। अब वाटर की बात करेंगे, वाटर सॉल्यूशन के अंदर 18 ग्राम है, 18 80 ग्राम है और 18 इसका क्या होता है, मोलर मास होता है। तो इसको हम नंबर ऑफ मोल निकालेंगे तो ये आ जाएगा 4.444।
मोल। अब फार्मूला लगाएंगे सीधा सीधा। फार्मूला आपको पता है क्या है, ethylene glycol X glycol is equal to X N glycol upon N glycol plus N S two, है ना। यहाँ पे इसने पूरा पूरा लिखा है moles of ethylene glycol upon moles of ethylene glycol plus S two O, ठीक है। तो इसकी कोई टेंशन नहीं है, फार्मूला जो मैंने आपको पीछे बताया है वही है। तो अब हम वैल्यूज़ रखेंगे, ये हमने नंबर ऑफ मोल्स रख दिया एथिलीन ग्लाइकॉल के, ये फिर ग्लाइकॉल के और ये वाटर के। इसको सॉल्व करेंगे तो आ गया आंसर 0.068। इसकी कोई यूनिट नहीं होती, ठीक है। अब या तो आप क्या करना है, आपको यहाँ पे दिया हुआ है देखिए नीचे, या तो आप वाटर का अगर Mole fraction निकालना है उसको वन में से एथिलीन ग्लाइकोल, भाई दो ही कंपोनेंट है एथिलीन ग्लाइकोल और वाटर, आपने एथिलीन ग्लाइकोल का कैलकुलेट कर दिया तो वाटर का निकालने का कोई मुश्किल नहीं है, एक में से आप उसको घटा दीजिए तो वाटर का Mole fraction आ जाएगा। या फिर आप दोबारा से फार्मूला लगाइए, वाटर के नंबर ऑफ मोल को ऊपर रखिए और नीचे सारे कंपोनेंट्स के मोल्स को रखिए, तो ऐसे कैलकुलेट कर लीजिए। तो कोई मुश्किल नहीं है, मर्जी आपकी है। इस तरीके से हम कैलकुलेट कर सकते हैं। हमें क्या करना है, सबसे पहले कंपोनेंट के वैल्यू मासेस को देखना है, उन मासेस को नंबर ऑफ मोल्स में कन्वर्ट करना है और फिर फॉर्मूले में हमें नंबर ऑफ मोल्स को रख देना है, तो आसानी से आपका हो जाएगा। उम्मीद है आपको बात समझ में आ रही होगी। उसके बाद नेक्स्ट मेथड है आपका molarity. बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत इंपॉर्टेंट concentration मेथड है, ज़्यादातर न्यूमेरिकल्स पूछे जाते हैं यहाँ से। तो इसको बेसिकली हम कैपिटल एम से रिप्रेजेंट करते हैं और molarity of a solution is defined as the number of moles of the solute dissolve into the one litre of the solution. यानी कि किसी भी कंपोनेंट के number of moles litre of the solution में अगर घुले होंगे तो उसको उसकी molarity कहेंगे। यहाँ पर फॉर्मूला दिया हुआ है, बहुत अच्छे से देख सकते हैं आप, ठीक है। फॉर एग्जांपल 0.25 मोल पर लीटर या 0.25 मोलर सॉल्यूशन का मतलब ये है, NaOH solution का मतलब ये है कि उसमें 0.25 मोल NaOH के घुले हुए हैं 1 लीटर ऑफ द सॉल्यूशन के अंदर, राइट। अब एग्जांपल अगर हम देखेंगे तो अच्छे से आपको बात समझ में आएगी। तो ये न्यूमेरिकल दिया है यहाँ पर इसने, और न्यूमेरिकल में क्या दिया है इसने, आ, Calculate the molarity of a solution containing 5 gram of NaOH in 450 ml of solution. यानी कि 450 ml of solution के अंदर 5 ग्राम NaOH घुला हुआ है, उसकी molarity उसने यहाँ पर पूछी है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, नंबर ऑफ मोल्स निकालेंगे NaOH के। फॉर्मूला वही है, मैं आपको एक बार फिर से बता देता हूँ, given mass upon molar mass. तो गिवन मास दिया हुआ है यहाँ पर कितना भाई, 5 ग्राम। मोलर मास NaOH का आप निकाल सकते हैं, Na 23 हो जाएगा, ऑक्सीजन 16 हो जाएगा और हाइड्रोजन 1 हो जाएगा। तो 23 प्लस 16 प्लस 1 आपका 40 हो जाएगा पूरा। तो ये आपका नंबर ऑफ मोल निकल गया 0.125 मोल। अब बात करते हैं हम सॉल्यूशन की। तो वॉल्यूम के सॉल्यूशन की सॉल्यूशन के वॉल्यूम की, तो वॉल्यूम दिया हुआ है यहाँ पर 450 एम एल, तो आप इसको लीटर में कन्वर्ट करेंगे, इसको 1000 से मल्टीप्लाई कर देंगे और उसको यहाँ पर सीधा फॉर्मूले में रखेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा 0.278 मोलर या 0.278 मोल पर लीटर या 0.278 मोल डेका क्यूबिक मीटर, ठीक है, इनवर्स। तो ये सब यूनिट सारी molarity की ही है, आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। बहुत बढ़िया, आपको समझ में आ रही है बात, वेरी गुड। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो आप इसको लाइक करना ना भूलें, शेयर करना ना भूलें और मेरे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिलता रहे इस तरह की वीडियोस को बनाने में और आपको भी बात अच्छे से समझ में आती रहे। उसके बाद नेक्स्ट आपका है molarity. देखिए ये जो टर्म है वो molarity और molality दोनों मिलते मिलते हैं, आप कंफ्यूज मत हो जाइएगा, ध्यान से सुनिएगा। molarity में आर होता है, molality में आपका एल होता है। molarity को हम कैपिटल एम से रिप्रेजेंट करते हैं, molality को हम स्मॉल एम से रिप्रेजेंट करते हैं। फॉर्मूला भी लगभग लगभग इनका दोनों का सेम ही होता है, तो कोई ज़्यादा कन्फ्यूजन वाली बात नहीं है। तो molality of a solution is defined as a number of moles of solute per kilogram of the solvent, यानी कि पर किलोग्राम ऑफ द सॉल्वेंट के अंदर जो नंबर ऑफ मोल्स घुले रहते हैं उसको ही हम molarity कहते हैं। जैसे फार्मूला दिया है यहाँ पर उसने, number of moles of the solute upon mass of the solvent in KG, ठीक है। जैसे 1 मोल पर केजी या 1 मोलल सॉल्यूशन ऑफ केसीएल का मतलब है कि 1 मोल ऑफ केसीएल घुला हुआ है 1 किलोग्राम ऑफ वाटर के अंदर, तो ये यहाँ पर दिया गया है। अब एक और चीज़ यहाँ पर उसने बताने की कोशिश की है एंड में, देखिए हर एक मेथड, अ, बहुत अच्छा है, लेकिन जो साइंटिस्ट हैं वो हमेशा molarity यूज़ करना पसंद करते हैं। Molarity, mole fraction, ppm, mole, mass percentage etcetera, हर एक चीज़ की बजाय वो molarity यूज़ करना यूज़ करते हैं। क्वेश्चन इस तरीके से आता है कि why the scientist preferred molality in place of the molarity etcetera, है ना। तो ऐसा इसलिए है बेटा क्योंकि molarity में वॉल्यूम आपका कंसिडर होता है और molality में आपका मास यूज़ होता है। सो, जो वॉल्यूम होता है वो आपका एक टेम्परेचर फंक्शन होता है, यानी कि वो टेम्परेचर से चेंज हो जाता है, जबकि मास चेंज नहीं होता। दैट्स वाई हम molarity को प्रीफर करते हैं क्योंकि इसमें मास लिया गया है सॉल्वेंट का, ना कि वॉल्यूम लिया गया है, राइट। तो अब देखिए यहाँ पर एक न्यूमेरिकल भी है, बहुत अच्छा न्यूमेरिकल दिया है। Calculate molality of 2.5 gram of ethanoic acid in 75 gram of benzene. अब बेंजीन यहाँ पर एज ए सॉल्वेंट दिया है और एथेनोइक एसिड या एसिटिक एसिड यहाँ पर एज ए सॉल्यूट दिया है। तो पहले सॉल्यूट का हम नंबर ऑफ मोल निकालेंगे। पहले हमने यहाँ पर इसका मोलर मास निकाला, कितना आया 60 ग्राम पर मोल। नंबर ऑफ मोल निकाले 2.5 अपॉन 60, तो 0.0417 आ गया। उसके बाद जो सॉल्वेंट दिया है यहाँ पे बेंजीन, उसका हमने मास केजी में कर लिया। भाई 75 ग्राम में दिया था ना ग्राम में, तो हमने उसको 1000 से डिवाइड करके किलोग्राम में कन्वर्ट कर दिया। अब फार्मूला लगाएंगे mole of the, uh, ethanoic acid upon KG of volume, तो ये आपकी वैल्यू आ गई और इसको आप यहाँ रखेंगे और इसका आंसर यहाँ पर इस तरीके से आ जाएगा। ठीक है, तो उम्मीद है आपको बात समझ में आ गई होगी। अब यहाँ पर जितने भी कंसंट्रेशन मेथड मैंने आपको समझाए हैं उनके बिहाफ पर कुछ यहाँ न्यूमेरिकल्स दिए हुए हैं, आप इन न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा। नहीं होंगे तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, और ये भी आप मुझे बता सकते हैं कि आपको वीडियो कैसी लगी, और आप इस वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें ताकि मुझे भी फ्यूचर में इस तरह की वीडियोस बनाने का मोटिवेशन मिलता रहे। और इसके अलावा अगर आप लोगों को कोई क्वेरी है या कोई क्वेश्चन है या कोई भी आपको प्रॉब्लम है तो आप लोग मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं या आप मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, कल हम देखेंगे नया टॉपिक। उम्मीद है आपको समझ में आई होगी video. Now this is your host and दोस्त Arshad Inam signing off. Have a nice day and thank you.